यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ खबर फरिदबास से जहां पर सेक्टर 10 के सरकारी स्कूल के में स्कूल की प्रधानाचारे को जम कर फटकार लगाई स्कूल में पहली गंदगी को देखकर S.D.M. भड़क उठे और S.D.M. ने स्कूल में काम करने वाले चपरासी को रेटार्मेंट लेने की नसीहत देते हुए कहा कि स्कूल प्रबंधों को 24 घंटे की अंदर स्कूल की सफाइव यवस्ता सुधार नी होगी इस दुरान S.D.M. ने ना सिर्फ प्रधानाचारे को फटकार लगाई बलकि छात्रों की कौपी चेक करने के बाद शिक्षकों को भी चम कर फटकार लगाई इस दुरान एक छात्रा की तब्यद बिगड़ने पर उसे प्रात्मिक उप्चार दिया गया तो आपको बता दें कि S.D.M. ने स्कूल की प्रधानाचारे को फटकार लगाई स्कूल में गंदगी कामबार देखने को मिला जिसके चलते हम फटकार लगाई गई और साथी S.D.M. ने कहा सफाई कर्मी को कहा कि उन्हें रेटारिमेंट लेनी की जरुत है S.D.M. ने ना स्रिफ प्रधानाचारीज बलकि पच्चों की कॉपी चेक करने के बाद में शिक्षकों को भी फटकार लगाई है और 24 घंटे के अंदर प्रथान अचारे को यहां पर फरकार लगाने के बाद SDM ने 24 घंटे के अंदर स्कूल प्रमिसेस को साफ करवाने के आदेश दिये हैं इससे क्या होगा कि सब चीजों को पर एक चैक आउट आता है और एक डिविजनल ओफिसर होने के नाथे इन्होंने उस सीज़ को बाकूबी निवाने का जो अपने अंदर जज़बा पैदा करके आज रोड़ पर निकले हैं स्कूल में कॉपियों को चेक करने के लिए स्कूल में सब चीज को चेक करने के लिए निकल चलें तो कहीं भी ऐसा नहीं है कि सरकारी स्कूलों में हमारे पास कुछ अंसाधानों किता है कुछ थाओ स्कूलों में थाओ स्कूलों में चलेंगानों किता है